ये समस्त वो पार्टियां जो राम मंदिर की विरोधी जिनोंने हिंदू धर्म के समूल नाश जैसे संकल्प किये हिंदू धर्म के देवी देवताओं पर अनेक आपति जनक टिपड़ियां की वो अपने पुराने भरष्टाचार के गुनाहों को छुपाने के लिए राम लीला मैदान में आज ये कत्र हो रहे है ये वही राम लीला मैदान है जहांसे 12-13 साल पहले किस धंग का एक सीम दिखता था इंडिया गेंस करफशन और आज उसी राम लीला मैदान में एवरिबडी इस विद करफशन जिस रैली को इन्होंने लोक तंत्र बचाओ रैली कहा है वास्विक्ता में वो परिवार बचाओ और भरष्टाचार छुपाओ रैली है दिल्ली में आज भारत की राजनीति का एक बहुत विचित्र और विस्मयकारी द्रश्य दिखने जा रहा है चोंकि वो लोग जो भरष्टाचार के विरुद्ध जिन पार्टियों को चोर और बैमान की संग्या देकर सत्ता में आये थे आज उन्ही के हम सफर और हमराज होते चले जा रहे हैं आज यह इसलिए महत्वपूर्ण है चोंकि भारत की राजनीति में पहली बार उस राज्य में रैली हो रही है जहां का मुख्यमंत्री हिरासत से सरकार चला रहा है और साथ देने वाले कौन-कौन लोग हैं वो पार्टियां हैं जिन पार्टियों के नेताओं का रिकॉर्ड कितना अधबुत है श्री लालू प्रसाद यादव जी 1997 में जेल जा चुके हैं जार खंड मुक्ति मोर्चा के प्रमुक श्री शुबु शोरें जी 2006 में जेल जा चुके हैं डी-मक के नेता ए राजा और कणिमो जी 2011 में जेल जा चुके हैं और करुणा निधी जी तो इतनी पुरानी बात हो गई है कि शायद आज की पीड़ी को यादे नहीं होगा 24-25 साल पुरानी बात हो गई है कॉंग्रेस के कई नेता सुरेश कालमाणी जी जैसे नेता 2010 में जेल जा चुके हैं समाजवादी पार्टी के नेता रहे स्वरगी मुलाइम सिंग जी 2007 में आए से अधिक संपत्ति का मुकदमा उनके उपर दर्ज हो चुका था और श्री राहूल गांधी जी और सोनिया जी जिस केस में बेल पर हैं मुचलके पर हैं वो 2013 में अक्टूबर 2013 में दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश पर हुआ था बोफोर्स का केस 1987 में हुआ और F.I.R. 1990 में हुई यह तत्थ मैंने इसलिए बताया इसमें से कुछ भी 2014 के बाद का नहीं है अता हमें एक शब्द में कहना चाहूंगा कि यह सारे के सारे लोग अगर आज कहा जाए तो अपने पुराने गुनाहों को छुपाने के लिए यह समस्त वो पार्टियां जो राम मंदिर की विरोधी जिन्होंने हिंदु धर्म के समूल नाश जैसे संकल्प किये हिंदु धर्म के देवी देवताओं पर अनेक आपति जनक टिपड़ियां की वो अपने पुराने भरष्टाचार के गुनाहों को छुपाने के लिए राम लीला मैदान में आज ये कत्र हो रहे हैं तो मुझे लगता है कि इसे यदि एक शब्द में कहा जाए तो हिंदी में एक कहावत होती है चोरी उपर से सीना जोरी जो विगत तीन पीडियों से भरष्टाचार के आरोप में कोर्ट का चहरी और जाँच एजनसियों के चकर काटते रहे जेल से अंदर और बाहर आते रहे वो आज आकर जिस निर्लज्जता का पुरदर्शन कर रहे हैं वो सिर्फ भारत की राजनीत में आलोचना योगे नहीं है मैं दूसरा एक बिंदू कहना चाहूंगा कि ये भारत की राजनीत में विश्वसनीता के संकट का परतीग है क्योंकि ये वही राम लीला मैदान है जहांसे 12-13 साल पहले किस धंग का एक सीम दिखता था है इंडिया अगे इस करफशन और आज उसी राम लीला मैदान में एवरिबडी इस विद करफशन एवरिबडी इस फॉर अपर अफ़ दे करफशन और इसलिए तब इनके गुरू अन्ना हजारे होते थे आज लालू प्रसाद यादव जी है तब जिस पार्टी के लिए अब शब्दों का प्रयोग करते थे भारत की राजनीत में उस समय तक इन शब्दों का प्रयोग सारवजनिक रूप से नहीं होता था चोर और वैबान आज उनके साथ हैं तो मुझे लगता है कि राजनीत में विश्वसनीता का संकट यही है एक तरफ हम शी नरेंद्र मोदी जी के नित्त में राजनीत में विश्वसनीता की प्रामनिकता के प्रतीक हैं यह विश्वसनीता के संकट के प्रतीक हैं हमारा यह सिध्धान्त है जो कहा वो किया इनका सिध्धान्त है जो कहा ठीक उसका उल्टा किया और अब तो इनकी हालत वो हो गई है कि मुझे लगता है गुना करते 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 भरष्टाचार करते करते दो तीन पीडियों से इन पार्टियों की सिती यह हो गई है कि लज़त कभी थी अब तो मुसीबत सी हो गई मुझको गुना करने की आदत सी हो गई अब आदत से मजबूर होकर वह इस प्रकार के कारे कर रहे हैं इसमें एक और मैं कहना चाहता हूँ बात वास्विक्ता में जिस रैली को इन्होंने लोकतंत्र बचाओ रैली कहा है वास्विक्ता में वो परिवार बचाओ और भरष्टा चार छुपाओ रैली है मैं पुना कह रहा हूँ यह तथा कथित लोकतंत्र बचाओ रैली वास्विक्ता में परिवार बचाओ भ्रष्टाचार छुपाओ रैली है क्योंकि सभी भ्रष्टाचारी एक दूसरे का साथ देते हुए भ्रष्टाचार के भाई चारे में एक साथ है और यह मैं अभी आपको बता रहा हूँ परिवारवाद के कुछ नए आयाम, परिवारवाद के कुछ नए सुरूप, परिवारवाद के कुछ सदस्यों का नया अनप्राशन होता हुआ आपको आज नजर आएगा